Hello friends, welcome to GK Gyan. दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है जीके ज्ञान। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के बारे में बताऊंगी और इनके बीच के अंतर के बारे में भी बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं अनुकंपी तंत्रिका तंत्र क्या होता है। देखिए आपके सामने लिखा हुआ है, चलिए मैं आपको बता देती हूँ। इसका संबंध उन अंतरांगी प्रतिक्रियाओं से होता है जो ऊर्जा के व्यय के साथ प्रतिकूल वातावरणीय दशाओं में शरीर की सुरक्षा करती है, जैसे हृदय स्पंदन दर का बढ़ना, रुधिर नलिकाओं का सिकुड़ना, रुधिर दाब का बढ़ना, लार का स्रावण कम होना आदि। उसी जगह पे परानुकंपी तंत्रिका तंत्र भी आप देख लीजिए, यह उन प्रक्रियाओं से संबंधित होता है जिसमें ऊर्जा का संरक्षण होता है, ठीक है, जिसमें ऊर्जा का संरक्षण होता है, जैसे हृदय स्पंदन का धीमा होना, रुधिर नलिकाओं में शिथिलन, लार स्रावण की बढ़ोतरी, आहार नाल में क्रमाकुंचन का बढ़ना आदि। साथ ही यह इंसुलिन स्रावण एवं बाह्य जननांगों को उत्तेजित भी करती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। चलिए अब इसके अंतर के बारे में भी देख लेते हैं। तो देखिए स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, एक तरफ जो है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है और दूसरी तरफ परानुकंपी तंत्रिका तंत्र है। अगर मैं इसको बीच से ऐसे डिवाइड कर दूं तो अंतर आपको दिख रहा होगा। चलिए सबसे पहला अंतर देखिए क्या है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र में हृदय की धड़कन बढ़ाता है, ठीक है, हृदय की धड़कन बढ़ाता है। वहीं परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में हृदय की धड़कन कम करता है। नंबर दो पे है पुतली को फैलाता है और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र पुतली को सिकोड़ता है। नंबर तीन पे है अश्रु ग्रंथियों के स्रावण को बढ़ाता है, अश्रु ग्रंथियों के स्रावण को कम करता है। नंबर चार पे मूत्राशय को शिथिल करता है, तो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में मूत्राशय को संकुचित करता है। इसी जगह पे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र में एड्रेनल ग्रंथि को अधिक स्रावण के लिए प्रेरित करता है और इधर परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में एड्रेनल ग्रंथि को स्रावण को रोकता है, ठीक है, एड्रेनल ग्रंथि के स्रावण को रोकता है। आहार नाल की क्रमाकुंचन ग्रंथियों को धीमा करता है और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में क्रमाकुंचन गति को बढ़ाता है।
गुदा अवरोधनी को संकुचित करता है और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में क्या होता है, गुदा अवरोधनी को फैलाता है। श्वसन नली, श्वसनी आदि को फैलाता है, श्वास नली, श्वसनी आदि को संकुचित करता है। ग्लूकेगॉन का स्रावण बढ़ाता है, वहीं परानुकंपी तंत्रिका तंत्र इंसुलिन का स्रावण बढ़ाता है। और यह तंत्र आपातकाल तथा तनाव की स्थितियों में कार्य करता है, यह ऊर्जा व्यय करता है। वहीं पे परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में यह तंत्र शांति तथा विश्राम की स्थितियों में कार्य करता है, यह ऊर्जा संरक्षण में सहायक है। उम्मीद करती हूँ आपको इसके अंतर समझ में आ गए होंगे और वीडियो पसंद भी आया होगा, अच्छा भी लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटे के निशान को अवश्य दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अच्छी सी जानकारी के साथ में। तब तक के लिए take care and bye bye.